उत्तर प्रदेश में इस वक्त ब्राम्हड सियासत का पारा बेहत गर्म है। इसको लेकर आज अमीठी में एक दिवस्य दोरे पर आये जिले के प्रभारी मंत्री मोहसिन रजा ने सतीश चंद्रमिस्र के उस बयान का जवाब देते हुए कहा कि मुझे बहुत ही अपसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि अगर कानून में न्याय दिलाने वाले लोग इस तरह का प्रस्न उठाएंगे ये बहुत ही दुर्भागि पूर्ण है ऐसे लोग देश की सियासत में हैं जो देश की जनता को गुम्रा करके विकास कार्यों में रोडा बनते हैं उन्होंने आगे कहा कि सतीश चंद्रमिस्रा जी को बहन जी के समय का नारा याद दिलाना चाहता कि जब उन्होंने कहा था तिलक तराजु और तल्वार इनको मारो चार ये नारा किसका था अगर इस बात का जवाब सतीश संद्रमिस्रा जी हमें दे देंगे तो मैं अपने ब्रामण भाईयों को पता दूँगा मौसीन रजा ने आगे कहा कि सबका साथ सबका भिकास सबके विश्वास के मूलमंत्र पर आईये हमने अपराधियों से उत्तप्रदेश को अपराध मुक्त किया है और आप उसमें जातियां ढून रहे हैं अमारा इन् decreasing कोई आदेश नहीं सबकारी आदेश नहीं है आईकोट आदेश नहीं है नहाएले नहीं ले गयर लेकिन गारी पंट की है मार het खीक और का से झालब एक उलगत काम किया था लेकिन बागी ल्गों यह क्या किया कितने लोग गाड़ी पर्टवा के मरवा भी आपने कहा कि गाड़ी पर्टी फिसल करके और उसे निकले और वो पुलिस वाले को पर हमला कर रहे जिसमें गोली मार दी अगर इस तरीके से आप करेंगे तो कितने किस से आप सुनेंगे अपसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि अगर कानून में नियाय दिलाने वाले लोग इस तरह की बात प्रशन उठाएंगे चाहे सतीशन मिश्राजी हो या असुद दिन वैसी हो वो अपनी जाती और अपनी समाज के लोगों को ढूंडते हैं अपराधियों में और ये भी अपर साथियों में अगर इस तरह की बात सतीशन मिश्राजी कर रहे हैं तो बड़ा दुर्भाग के फूर्ण है कि ऐसे लोग देश की सियासत में हैं और इस तरह की बातें करके देश के लोगों को गुमराह करके विकासकारियों में रोड़ा बनते हैं देश के निर्मार और विक मुझे वो मेरे बहुत वरिष्ट है तो मैं चाहूँगा कि ये मैं अपने ब्रामण भाईयों को बता दूगा ओव ऐसी आए हुए थे उन्होंने कहा था कि ये जितने भी इंकाउंटर हो रहे हैं उस इंकाउंटर में इतने प्रतिस्त मुसल्मान मारे गए हैं अगर ऐसी बांसिक्ता किसी की होगी तो वह कौन सी राजनीती कर रहा होगा ये आप खुद ही जान सकते हैं ऐसे लोग देश और प्रदेश का विकास कैसे करेंगे ये सब धुरुवी करन करने वाले लोग हैं ये राष्ट की सेना पर सवाल उठाते हैं ये लोग उतर प्रदेश की प्रिस पर सवाल उठाते हैं जब वह आतनकवादियों को पकड़ती है ये मनोबल तोड़ने वाले लोग हैं ये जनता के हितों के लिए काम नहीं करते हैं और ये लोग टुकडे टुकडे गैंग के लोग हैं देश और प्रदेश की जनता इनको जान चुकी है बताते चले कि अमेठी जिले के प्रभारी मंतरी मोसी नजा आज अपने एक दिवसिये अमेठी दौरे पर पहुंचे थे जहां पर वह सबसे पहले मुशाफिरकाना तैसिल अंतरगत विकास खंड सुकुलबजार पहुंचकर ब्लाक सभागार में विकास कार्यों को लेकर समीच छगबैठक में भाग लिया और कोविद-19 की इस्तिती व्योंग उसके टीका करण के विसे में भी जानकारी प्राप् 24 के लिए रतनेश अग्रहरी की रिपोर्ट सुल्तानपुर और आमेठी की सबसे पहले और सबसे तेज करण